बिहार में शिक्षा विभाग के SES केके पाठक लंबी छुट्टी पर चले गए केके पाठक की छुट्टी को सरकार ने मंजूरी रेदी है 3 जून से 30 जून तक 28 दिनों तक उपारजित अफकाश पर केके पाठक रहेंगे मुख्यमंत्री के प्रधान सचीफ डॉक्टर S. सिधाट को शिक्षा विभाग के SES का प्रभार मिला S. सिधाट इसके साथ ही विपाड के DG के प्रभार में भी रहेंगे सरकारी स्कूलों में गर्मी के कारण छुट्टी घोशित के जाने को लेकर विवाद सामने आया था शिक्षा विभाग ने भीशन गर्मी के बीच स्कूल की चाइमिंग में बदलाव किया था छुट्टी की घोशन नहीं की थी शिक्षा विभाग के अडियल रुप को देखते हुए विहार सरकार के क्राइसिस मेनेजमेंट ग्रुप ने सरकारी स्कूलों में 8 जून तक छुट्टी की अनुशन सकी थी सरकारी स्कूलों में छुट्टी का अदेश राजी के मुख्य सचीव ने जारी किया था बता दे कि केके पाचक के अपर मुख्य सचीव बनने के बाद विहार शिक्षा विभाग का सुर्ख्यों में रहता है वो लगातर विभाग में बदलाव कर रहे हैं जिसको लेकर काफी चर्चा में रहते हैं और राजनितिक निशाने पर भी रहते हैं गर्मी की चुट्टी को लेकर भी काफी विभाद हुआ था भीशन गर्मी की वजह से बिहार में कुछ दिन पहले स्कूली बच्चे भी होशो कर गिर गए थे इससे पूरे बिहार प्रशासनिक में हड़कम मच गया था आनन फानन में शिक्षविभाग ने सरकारी स्कूल की टाइमिंग में बदलाव किया इसके बाद 30 मई से 8 जून तक चुट्टी की घोशना कर दी गई इससे आदेश से केके पाचा की नराजगी थी उन्होंने लंबी चुट्टी की मांगी थी इसके बाद कई कयास भी लगाए जा रही थी